बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको जहाँ रखे, खुश रखे, हंसता मुस्कुराता रखे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ वन ईयर बेबी का बॉक्स प्लेट फ़्रॉक लेके आई हूँ। तो ये इसका अपर पार्ट है, इसकी अब हम मेजरमेंट कर लेते हैं। तो इसकी जो लेंथ है वो मैंने एट इंचज़ की रखी है और इसकी विड्थ मैंने थर्टीन इंचज़ की रखी है। इसको ये डबल फोल्ड है, दोनों पीस हैं, तो इसको हमने ऐसे अच्छे से सेट करके रख लेना है। और हमने इसकी शोल्डर 4.5 इंच की रखनी है और इसका आर्म होल भी 4.5 इंच का रखना है। नीचे की साइड पे लंबी लाइन ड्रॉ कर लेंगे जिधर तक हमने निशान लगाया है और इसको अंदर से हमने शेप दे देनी है। ऊपर से हमने हाफ इंच का शोल्डर पे अरेब निशान लगाना है और नीचे से हमने जो कमर का रखना है वो सिलाई का वो ट्वेल्व इंचज़ हमारा तैयार होगा और नीचे से हमने ऐसे हाफ इंच की गुलाई देनी है नीचे वाली साइड पे ताकि हमारी जो फिटिंग है वो अच्छी सी आए। और नेक की लेंथ जो है वो 2.5 इंच की रखनी है और इसकी जो विड्थ है वो 2 इंचज़ की रखनी है। इसको राउंड शेप दे लेंगे। और बैक नेक की जो लेंथ है वो हमने वन इंच की रखनी है और जो विड्थ जो इसकी है वो सेम की होती है, तो इस तरह हमने इधर भी गुलाई दे लेनी है। और अब सब निशानों को फॉलो करते हुए हमने कट कर लेना है। तो जब तक हम कट कर रहे हैं, जो मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर कहीं से समझ नहीं आई तो आ, कुछ भी पूछ सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस तरह की अच्छी अच्छी और प्यारी प्यारी आपको वीडियोस मिलती रहें। तो ये देखें, बैक की नेक की कटिंग करके हमने बैक पार्ट को अलग कर लिया है और फ्रंट की हमने ऐसी गुलाई दे दी है। तो अपर पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। तो इस तरह इसकी हमने दोनों साइडों की कटिंग कर ली है। तो अब हमने स्लीव की कटिंग करनी है। तो स्लीव की आपको मेजरमेंट बता देती हूँ। तो ये डबल फोल्ड कपड़ा है, थर्टीन इंच इसकी लेंथ है, इसकी विड्थ एट इंच की है। तो इसको हमने ऐसे फोल्ड करके तो ऐसे रख लेना है और हमने थ्री इंच चौड़ाई का ऊपर निशान लगा लेना है। अब इस तरह नीचे से कॉर्नर से हमने शुरू करना है और इस तरह आपने राउंड शेप दे लेनी है। तो ये जो थोड़े से पफ स्लीव होते हैं ये हम बना के लगाएंगे, हाफ आर्म होल पे हमने लगाना है। तो ये देखिए ये दो पीस तैयार हो गए हैं हमारे पास। ये डबल फोल्ड कपड़े से मैंने तैयार किए हैं। अब हमने क्या करना है, जो बैक पार्ट है उसको कंप्लीट नीचे तक हमने कट कर लेना है।
अब इसके लिए हमें इनर चाहिए तो इनर मैंने सेम का लिया है, आप कोई भी लगा सकते हैं जो भी मैचिंग का हो, लेकिन मैंने सेम कपड़े का इसके लिए इनर ले लिया है तो मैं इसको गुम सिलाई में ऊपर से स्टिच करूँगी तो इसलिए मैंने सेम का इनर मेरे पास है था तो वो वही मैंने लगा लिया है। आपके पास जो भी मौजूद हो आप लगा सकते हैं। तो इस तरह हमने फोल्ड करके तो जो पहले हमने अपर पार्ट की कटिंग की है ऊपर रखना है और इसको सेम सेम कट कर लेना है। तो ये देखें आगे और पीछे के लिए मैंने सेम कटिंग कर ली है। तो अब हमारे पास जो अपर पार्ट के पीस हो गए हैं वो डबल डबल हो गए हैं। तो इसको अब हमने क्या करना है, ये देखें फ्रंट पार्ट को ऐसे रखेंगे और बैक पार्ट को ऐसे हमने ऊपर रख के तो ऊपर से हमने शोल्डर ज्वाइंट कर लेने हैं। तो सेम जो हमने इनर के लिए कपड़ा लिया है उसको भी हमने सेम ऐसे ही रखना है और ऊपर से शोल्डर ज्वाइंट कर लेने हैं। तो कुछ इस तरह से हमने दोनों के शोल्डर ज्वाइंट कर लिए ऊपर से। इसके बाद इसको हमने डबल कर लेना है। फ्रंट पार्ट को हमने डबल कर लिया और इधर आर्म होल पे हमने फोर इंच का निशान लगा लेना है। निशान हमने ऐसे लगाना है कि हमारा चारों चारों साइडों पर आ जाए। इधर हमने स्लीव के लिए निशान लगाया है तो स्लीव आप ऐसे भी अटैच कर सकते हैं, ऐसे चुनट डाल के हाँ हैंड की, लेकिन मैंने इसके लिए मशीन की चुनट लगानी है तो थोड़ा फासला, वन इंच का फासला जोड़ के मैंने मशीन की सिलाई के साथ चुनट डाल ली है, ये देखिए। तो इस तरह हमने एक निशान से स्टार्ट करना है, कॉर्नर हमने बाहर वाली साइड को निकाल कर तो ऐसे हमने सिलाई लगानी स्टार्ट कर देनी है और दूसरे निशान तक ले जानी है। तो सेम इसी तरह हमने दूसरी साइड पर भी सेम अटैच कर लेनी है। तो ये देखिए अटैच कर लिया। अब हमने इसका जो इनर बनाया था उसको हमने ऐसे ऊपर रखना है और ऐसे हमने पीछे वाली साइड से हमने सिलाई लगानी स्टार्ट करनी है और दूसरी तरफ जाके हमने ख़त्म कर देनी है। ऐसे ही हमने आर्म होल में भी अंदर की तरफ फ्रिल करते हुए तो ऐसे सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए सिलाइयाँ लगा ली हैं मैंने और अब इसमें हमने आर्म होल में और नेक पे हमने हल्के हल्के से कट लगा लेने हैं ताकि जब हम इसको पलटें तो इसकी फिनिशिंग अच्छी आए। नेक में भी ऐसे ही हम निशान लगा लेंगे। ये जो हम इसका फ्रॉक तैयार कर रहे हैं ये सारा गुम सिलाई में तैयार होगा और बहुत ही आसानी के साथ आपको बता रही हूँ। ये देखिए अब हमने फ्रंट वाली साइड से अंदर की तरफ हाथ ले जाते हुए हमने बैक पार्ट को सीधा कर लेना है और सेम वैसे ही हमने दूसरे वाली साइड को कर लेना है।
तो ये देखिए हमारी फ्रॉक पलट होगी और हमारे ऊपर हमने जो फ्रिल वाले बाजू अटैच किए हैं वो भी सारा कुछ हमारा ऊपर वाली साइड से गुम सिलाई में अटैच हो गया है। इसके कॉर्नर वगैरह अच्छे से निकाल के हमने इसको प्रेस कर लेना है। तो ये देखिए मैंने प्रेस कर लिया है और लुप्स भी मैंने अंदर अटैच किया था जब हमने ये सिलाई लगाई थी तो आपने भी सेम ऐसे ही करना है, कोई भी लूप सब बटन के लिए रख लेना है। और ये देखिए अब हमने नीचे से ये कपड़ा लिया, इसको मैंने डबल करके ऊपर से भी अंदर की तरफ़ फोल्ड कर लिया है और ऊपर से हमने थ्री इंच का फासला रखते हुए हमने ऐसे सिलाई लगा के बंद कर लेना है। तो ये बॉटम पार्ट है तो इसकी जो मैंने लेंथ रखी है वो इलेवन इंच की रखी है और इसकी जो मैंने विड्थ रखी है उस थर्टी एट इंच की मैंने रखी है। इस पर हमने बॉक्स प्लेट डालने हैं, इसलिए इसकी लेंथ विड्थ जो है वो ज़्यादा रखी है। तो ये देखिए इसके हमने शुरू में वन इंच का निशान लगाना है और इसके बाद जो सारे निशान लगाने हैं वो फोर फोर इंच पे लगा लेने हैं। बाकी सारे निशान जो थे वो फोर फोर इंच लगाने के बाद लास्ट में भी हमारा वन इंच का मार्जिन रह जाएगा। अब हमने क्या करना है कि शुरू का छोड़कर तो उससे अगले हमने जो फोर इंच का निशान लगाया था उसमें हमने दरमियान में टू इंच का निशान लगा लेना है। ये देखिए, अब इसको हमने जो शुरू से फोर इंच का निशान लगाया था उसको ऐसे डबल कर लेना है और जो हमने टू इंच का निशान लगाया है उसके फोर इंच के दरमियान में हाफ का उधर जाके हमने ऐसे प्लेट बना लेना है और उससे आगे वाले जो फोर इंच का निशान है उसको भी हमने ऐसे उसके साथ अटैच करते हुए हमने दोनों को पिन लगा लेनी है। अब उसका अगले वाला भी हमने छोड़ देना है और उससे जो नेक्स्ट है उस पर हमने टू इंच का निशान लगा के तो जो पहला हमने फोर इंच का कपड़ा छोड़ा हुआ है इसको ऐसे बॉक्स प्लेट की शेप दे देंगे और इधर हम पिन लगा लेंगे। सेम ऐसे ही आगे से एक हिस्सा छोड़ के और उसके दरमियान में हमने टू इंच में निशान लगा लेंगे और दरमियान बनाते हुए ऐसे प्लेट बना लेंगे। तो टोटल हमारे तीन प्लेट आए हैं और ये जो दूसरे वाली साइड पे प्लेट आते हैं वो हम फ्रंट पे लेके आते होते हैं। तो आपने भी ध्यान रखना है कि इस तरह जो थ्री प्लेट होंगे उसको अंदर वाली साइड पे अटैच करेंगे। इस तरह हमने दोनों फ्रंट और पार्ट को अटैच कर लिया है। उसके बाद हमने ये कंट्रास्ट का एक कपड़ा लिया है। टू इंच इसकी चौड़ाई थी और इसको हमने फोल्ड करके ये वन इंच से थोड़ा सा कम है, इस तरह पट्टी बना लिया है। अब जो फ्रंट पे हमने सिलाई लगाई है उसके साथ साथ हमने इसको ऐसे अटैच कर लेना है, दोनों साइडों पे सिलाइयाँ लगा लेनी है।
तो कुछ इस तरह की लुक इसकी आ गई है। अब हमने क्या करना है, इसको उल्टा करेंगे और इसकी साइडों की हमने सिलाइयाँ लगा लेनी है और नीचे से इसको हमने फोल्ड कर लेना है, चारों तरफ से अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए, फोल्ड करने के बाद हमारा फ्रॉक इस तरह का तैयार हो गया है। इसके पीछे अब हमने बटन लगा लेना है और फ्रंट पे ये मेरे पास एक लेस बची हुई थी, ये नेट की लेस थी और इसके ऊपर ऐसे सितारों वाला फ्लावर बने हुए थे, तो इसको मैंने ऐसे कट कर लेना है। आप कोई भी फ्लावर बाज़ार से बने बनाए भी ले सकते हैं, आप बीड्स अटैच कर सकते हैं, आप बो बना के इस तरह एक साइड पे लगा सकते हैं। लेकिन मेरे पास ये लेस बची हुई थी तो मैंने इसका यूज़ किया। इस तरह मैंने कट करके तो इस तरह जो हमारे पूरे मुझे चाहिए थे मैंने इस तरह कट कर लिए हैं। तो इसको कोई भी फैब्रिक ग्लू से, यू एच यू से, किसी से भी ऐसे हमने अटैच कर लेना है। पूरी लाइन पे हमने अटैच करने हैं। बहुत ही प्यारा सा, सिंपल सा और यूनिक सा फ्रॉक बन के तैयार हो गया है। वन ईयर बेबी के लिए ये मैंने तैयार किया है। इस तरह यू एच यू के साथ हमने सारे लगा लेने हैं टोटल। इसको हमने बाद में हैंड स्टिच करना है। आज का मेरा फ़्रॉक आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और किसी किस्म का कहीं से नहीं भी पता चला हो आपको तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर गाइड करूँगी। तो ये मेरा फ़्रॉक जो था सारे पे मैंने लगा लिए हैं। तो इसको अब मैंने हैंड के साथ पक्का कर लेना है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। बहुत ही प्यारा स्टाइलिश सा फ्रॉक था। इंशाल्लाह इस तरह की वीडियोस आपके लिए लेके आती रहूँगी। और आप बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो आपको मिलती रहे और लाइक ज़रूर किया करें ताकि मेरी दोबारा से आपको वीडियो मिले। आज की वीडियो यहाँ ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।